अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। गोल्ड 1800 डॉलर के ऊपर बंद हुआ है। अगर आप मेरे Twitter पे हो या Telegram पे हो तो कल मैंने आपको बता दिया था। इनफैक्ट आपने अगर कल last week का वीडियो देखा हो, last week का मेरा वीकली वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। 1780 के आसपास का हमारा वीकली सपोर्ट था। 1784 या 1785 के आसपास के लोज बने कल, और उसके बाद गोल्ड ने ज़बरदस्त बाउंस बैक दिया। 1811-12 के आसपास के हाइस बन चुके थे और almost highest point of the day यानी फ्राइडे के हाईएस्ट पॉइंट के आसपास गोल्ड बंद हुआ है। तो एक बहुत अच्छा बाउंस आया। last week वापस से एक बहुत वॉलेटाइल वीक था, वॉलेटाइल था बट रेंज बाउंड नहीं था। जब वॉलेटाइल और रेंज बाउंड दोनों होता है तो ट्रेडिंग करने में मुश्किल आती है। बट last week अगर मंडे ट्यूसडे को निकाल दें तो वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे काफ़ी अच्छे मूव्स आए। mcx वालों को काफ़ी फ़ायदा हुआ। mcx जो है, mcx के कॉल्स ग्रीन में ही बंद हुए हैं, यानी प्रॉफिट्स में बंद हुए हैं। कॉमेक्स में मैंने बाद में सिग्नल नहीं दिया because month and था, तो मुझे लगा कि अब डायरेक्टली जुलाई से ही शुरू करेंगे। कॉमेक्स और forex के सिग्नल्स के लिए आप मुझे Whatsapp कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में है। mcx की और निफ्टी के कॉल्स के लिए मैं रिगी पे मेरा चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, रिगी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके आप ले सकते हैं। तो next week सबसे पहली बात तो advance non farm payroll numbers आएंगे, उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी आएगा। लेकिन मंडे जो है यूएस की छुट्टी है because of independence day, तो थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, रेंज बाउंड रह सकता है मार्केट। बाकी अगर आप मेरे चैनल पे अभी आज फर्स्ट टाइम आ रहे हो, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं Monday to Saturday commodity videos डालता हूँ। ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है तो thank you for subscribing और लाइक करके वीडियो देखिएगा। चलिए आज का वीडियो बढ़ाते हैं, चार्ट्स पे चलते हैं। आपको ऑलरेडी दिख रहा होगा ट्रेंड लाइन तैयार है, ये silver की ट्रेंड लाइन है। silver अभी भी नीचे है बट गोल्ड में एक थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हुआ है। तो चलिए चार्ट्स पे चलते हैं, आगे की बात चार्ट्स पे ही करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो ये है गोल्ड का चार्ट हमारा। ऑलमोस्ट एक ड्रैगन ड्रैगन फ्लाई जैसा कैंडल बना है। बाकी देखते हैं मंडे को क्या क्लोजिंग होती है, बट एक बहुत ही अच्छा साइन है ये बायर्स के लिए। काफ़ी लोगों की बाइंग जिनकी थी, मैंने last week के वीडियो में बताया था कि 1780 डॉलर के नीचे अगर जाएगा और क्लोजिंग दे देगा तो एक डिज़ास्टर होगा। थैंकफुली 1780 नहीं हुआ। इनफैक्ट अगर आप मेरे वीडियो काफ़ी महीने से देख रहे हो तो आपको ये वाली ट्रेंड लाइन हमेशा वीकली चार्ट में मिलेगी। आप ये देख सकते हो कि काफ़ी बार 1780 से बाउंस हो चुका है। ये है 1782 का बाउंस। इसके बाद सत्रह सौ अस्सी डॉलर इकतीस सेंट से छत्तीस सेंट से बाउंस हुआ, थर्टी सिक्स से। उसके बाद सत्रह सौ सत्तासी से बाउंस हुआ है और कल वापस सत्रह सौ चौरासी पिचासी से बाउंस हुआ है। तो ये ट्रेंड लाइन जब तक टिकी हुई है, बायर्स की उम्मीदें टिकी हुई हैं।
अब देखते हैं बायर्स की उम्मीदें कब तक टिकी रहती हैं, because अगर इसके नीचे क्लोजिंग हो गई तो एक डिज़ास्टर हो सकता है और 1750 और 1700 डॉलर तक ईजिली गोल्ड जा सकता है। गोल्ड को सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हो रही है कि ऑलरेडी फेड चेयरमैन काफ़ी क्लियर कर चुके हैं कि 75 या कम से कम आधा फिफ्टी बी पी एस के रेट बढ़ने तय हैं जुलाई के अंदर, और वो तब तक रेट बढ़ाते रहेंगे जब तक कि इन्फ्लेशन काबू में नहीं आ जाती है। इन्फ्लेशन दो तरीके की होती हैं, मैं पहले भी बता चुका हूँ। एक है C P I consumer price index और एक पी सी इंडेक्स है। इंटरेस्टिंगली फेड जो है वो पीसी इंडेक्स को फॉलो करता है, ना कि सीपीआई को, because PC index के अंदर फ्यूल और फूड के प्राइसेस नहीं होते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि पीसी इंडेक्स हो सकता है फेड के काबू में आ जाए, because उसके अंदर एक जो बहुत बड़ा फैक्टर है फ्यूल का, जो फेड के जो सीपीआई के अंदर है, यानी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर है, वो उसके अंदर नहीं है। और इट इज़ पॉसिबल कि फेड जो है इन्फ्लेशन पे काबू पाले, but unfortunately it is not complete picture. ये पूरी पिक्चर नहीं रहेगी। अगर फेड पीसी इंडेक्स को तीन परसेंट के आसपास लेके आ गया, चार परसेंट के आसपास लेके आ गया, तब भी। आ, कल हमने यूरो यूरोप के इन्फ्लेशन के नंबर देखे, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा हाई जो है इन्फ्लेशन चल रही है। इनफैक्ट मैं काफ़ी टाइम आपको बता चुका हूँ कि इन्फ्लेशन जो है ऑलमोस्ट क्या कहते हैं एक पैंडमिक की तरह हो गई है, और अगर कुछ देशों को छोड़ दें तो सारी की सारी जगह इन्फ्लेशन बढ़ ही रही है। अब जो है your Europe में भी इन्फ्लेशन बढ़ती जा रही है, एट पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास कल आए थे उनके नंबर्स, और ईसीबी ने क्लियर कर दिया है कि they are ready to hike the interest rate. पहला इंटरेस्ट रेट हाइक आएगा ग्यारह साल में यूरोप की तरफ से, और अगेन इंटरेस्ट रेट हाइक होगा और इन्फ्लेशन कम होगी तो वो गोल्ड के लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इन्फ्लेशन कम हो रही है। अगर इन्फ्लेशन बढ़ती जाए और गोल्ड के रेट बढ़ाते के इंटरेस्ट रेट बढ़ाते जाएं, that would be positive for gold prices. अभी थोड़ा सा ट्रिकी सिचुएशन चल रहा है because bond yield बढ़ रही है, डॉलर इंडेक्स बढ़ रहा है, जिसकी वजह से गोल्ड में प्रेशर आ रहा है। अगर आप मंडे टू फ्राइडे के last week के चार्ट्स पैरेलल चेक करोगे तो ऐसा काफ़ी बार हुआ है कि डॉलर इंडेक्स और गोल्ड एक साथ बढ़े हैं, डॉलर इंडेक्स और गोल्ड एक साथ घटे हैं, because bond yield इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, एंटिसिपेशन इंटरेस्ट रेट हाइक का बहुत ज़्यादा है। और अब ये देखते हैं कि फेड और ईसीबी जाके कहाँ रुकते हैं। पूरे के पूरे वर्ल्ड में ऑलमोस्ट अगर जापान को छोड़ दें तो सारे के सारे जगह इंटरेस्ट रेट बढ़ने तय हैं। जापान ने नहीं बढ़ाया है, वो मैं आपको बता चुका हूँ, क्योंकि उनको अपने करेंसी के forex का जो इतना बढ़ रहा है उसकी थोड़ी सी ज़्यादा चिंता है रादर देन higher inflation. अब आते हैं इन्फ्लेशन, जो इंटरेस्ट रेट हाइक होंगे उसके रिसेशन की बात। रिसेशन की बात ऑलमोस्ट तय है कि रिसेशन आना नियरली पॉसिबल है, बट अभी किसी कंट्री ने रिसेशन घोषित यानी अनाउंस नहीं किया है। जब तक रिसेशन अनाउंस नहीं होगा तब तक रिसेशन वाला जो एक अपमूव आता है गोल्ड प्राइसेस में वो आना थोड़ा सा मुश्किल है। एक ये भी हो सकता है कि हम हाई ग्रोथ और हाई इंटरेस्ट रेट के साइकिल में चले जाएं, जो काफ़ी इंडिया में तो काफ़ी रह चुका है। अगर आप टू थाउ अगर आप इंडिया में रहते हो तो आपको 2004 से लेकर 2013-14 के आसपास का जो टाइम था वो हाई ग्रोथ और हाई इंटरेस्ट रेट का टाइम था, जिसमें इंटरेस्ट रेट तो ज़्यादा रहता है लेकिन ग्रोथ भी बहुत हाई रहता है। तो उसको एक स्टैगफ्लेशन कहते हैं कि मतलब ना ही इन्फ्लेशन इन्फ्लेशन या ग्रोथ बराबर बराबर रहती है या मोर और लेस पैरेलली चलते हैं। तो वैसा भी दौर आ सकता है कि हाई ग्रोथ हो because pent up demand है वर्ल्ड की, because सब बहुत ज़्यादा पैसा छाप के उन लोगों ने लोगों के हाथ पे दिया है। तो it is possible कि स्टैगफ्लेशन यानी हाई ग्रोथ और हाई इंटरेस्ट रेट का माहौल भी आ जाए। अगर ऐसा स्टैगफ्लेशन आता है तो it is possible कि गोल्ड प्राइसेस वापस से हाइज की तरफ चले जाएं because inflation के बढ़ने से ग्रोथ ज़रूर बढ़ेगी बट इंटरेस्ट रेट हाइक भी होंगे। तो उस पर ध्यान रखिएगा। इस पे पूरा एक मैक्रो वीडियो बनेगा इंशाल्लाह, मैं जल्दी बना दूंगा। अगर नहीं बना पाया तो अगर कुछ ऐसा माहौल मुझे लगेगा कि हाई ग्रोथ हो रही है और हाई इंटरेस्ट रेट है तो उस पर मैं एक ब्रीफ चार पाँच मिनट का किसी ना किसी वीकली वीडियो में डाल दूंगा। So don't worry about that. बाकी next week यूएस की फर्स्ट डे छुट्टी है। बाकी के जो मेजर डेटा हैं, कौन-कौन से डेटा अगले हफ्ते अपने को इम्पैक्ट कर सकते हैं और कौन-कौन से ट्रेंड रिवर्सल भी कर सकते हैं, देख लेते हैं। फिर आगे की रिवर्सल और सपोर्ट रेजिस्टेंस की गोल्ड की बात करेंगे। तो ये है यूएस का बैंक हॉलीडे है because of their Independence Day. बहुत कम वॉल्यूम रह सकते हैं because independence day बहुत ज़्यादा मनाया जाता है यूएस में। ऑल राइट, चलिए आते हैं लेवल्स की तरफ। मंडे है भाई साहब bank holiday. Tuesday factory orders हैं साढ़े सात बजे। वेडनेसडे जॉब ओपनिंग्स हैं, ये रही। सर्विसेज नंबर्स हैं और F O M C meeting minutes हैं। ध्यान रखिएगा ये मीटिंग नहीं है, मीटिंग मिनट्स हैं। मीटिंग का मीटिंग मिनट्स का मतलब ये होता है कि जो लास्ट उन्होंने डिस्कस किया था अपने फेड की मीटिंग में, उसके मेन मेन पॉइंट इसमें आपको ट्रांसक्रिप्ट जैसे होती है वैसे आपको दिखने मिलेगा। Thursday advance non farm payroll numbers हैं। उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स है, हमारा वीकली बाजार जो लगता है।
फ्राइडे आएगा एक्शन पैक्ड दिन, average hourly earning, non farm payroll number और अनएम्प्लॉयमेंट रेट। इस दिन मैं आपको डेटा के आसपास लाइव भी मिलूंगा इसी चैनल पे। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि आप लाइव जब मैं जाऊं या नया वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। चलिए चार्ट पे आ जाते हैं। तो 1810 के आसपास की क्लोजिंग हो गई है भाई साहब। सपोर्ट रेजिस्टेंस देख लेते हैं। सपोर्ट 1780 के आसपास का ही है, बट मैं पाँच डॉलर का डिस्काउंट देना चाहता हूँ because of volatility और because next week बहुत मेजर मेजर डेटा है। टेक्निकली 1780 का ही सपोर्ट है, but I am giving a discount of five dollar because next week we have major data and it could increase the volatility and even spread among the buy sell. All right, support हो गया 1775। रेजिस्टेंस है भाई साहब, बहुत अच्छा रेजिस्टेंस है और एक बहुत स्पीड सा 1860 का रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर जाता है और क्लोजिंग दे देता है तो बायर्स की चांदी ही चांदी समझो, दो हज़ार डॉलर तक कोई रोकने वाला उसको हो, हो सकता है ना हो, हो सकता है बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि 1860 के ऊपर क्लोज हुआ तो और आपने ले ही लिया। सपोर्ट एक बार 1860 टूट जाए then we will discuss. 1860 के ऊपर बहुत अच्छी बाइंग शुरू हो सकती है। 1775 के नीचे अगर क्लोजिंग आ गई तो it will, it could, it could, हाँ not will, it could be a disaster for buyers and it could test up to seventeen hundred dollar. तो ध्यान रखिएगा 1700 डॉलर तक जा सकता है 1775 के नीचे। 1860 के ऊपर 2000 डॉलर तक के टारगेट्स क्लियरली दिख सकते हैं। silver पे आ जाते हैं। वैसे mcx के लेवल्स मैंने कम्युनिटी पोस्ट में डाल दिए हैं। ज्वाइन का बटन दबा के 399 सेलेक्ट करेंगे तो आपको कम्युनिटी पोस्ट दिख जाएगा। 599 सेलेक्ट करेंगे तो कॉपर, जिंक और लेड के लेवल भी दिखेंगे। silver बीस डॉलर से नीचे की क्लोजिंग हुई है, एब्सोल्युटली डिजास्ट्रस क्लोजिंग हुई है भाई साहब। 1950 के नीचे के लोज भी बना दिए। बस एक शुक्र की बात यह है कि 1950 के नीचे की क्लोजिंग नहीं थी। काफ़ी लोगों की बाइंग चल रही है। I am assuming जब इतनी मार्केट गिरती है या बढ़ती है तो बाइंग सेलिंग होना ऑब्वियस सी बात है, ये तो मार्केट का नियम है। तो कितने कितने लोगों की बाइंग कहाँ कहाँ चल रही है अ, नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, क्योंकि मंडे को वीडियो में हो सकता है मैं इसमें कवर कर लूँ। आपका कोई silver की या गोल्ड की बाइंग चल रही है तो हो सकता है मंडे के वीडियो में मैं आपको बताऊं कि क्या स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो, because live stream तो नहीं कर रहा हूँ जो लाइव बताऊँ। तो गोल्ड silver में बाइंग है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। मंडे वीडियो में आपको इंशाल्लाह will try to give you a overview. Resistance है भाई साहब, कहाँ गया रेजिस्टेंस? ये आ गया इक्कीस डॉलर साठ सेंट। इसके ऊपर जाती है तो मस्त बाइंग चौबीस पच्चीस डॉलर तक आ सकती है। सपोर्ट है अट्ठारह डॉलर सत्तर सेंट का। ट्रेंड तो इसको पता ही है क्या है, ट्रेंड है वीक, तो रखिएगा ध्यान। इक्कीस डॉलर साठ सेंट यानी if market close above twenty one sixty then expect twenty three to twenty five dollar. इक्कीस साठ के ऊपर तेईस से पच्चीस डॉलर के बीच में आ सकता है। Eighteen seventy is a major support, closing below that may prove fatal up to eighteen to seventeen dollar. अट्ठारह सत्तर के नीचे अट्ठारह और सत्रह डॉलर भी आ सकता है। फिलहाल वीक जोन में ही है तो रखिएगा ख्याल। आते हैं क्रूड के ऑयल पे। भले ही दो ढाई परसेंट आपको यहाँ पे दिखा रहा हो कि भा, ये भाई साहब बंद हुए हैं फ्राइडे को दो ढाई परसेंट ऊपर, लेकिन ये वीक जोन में ही है, वीक जोन में ही है। ऐसा अगर आप सोच रहे हो, मैं बोलूँ तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हो। वीक जोन में ही है बिकॉज last week भी वीक जोन में ही था, रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हुआ है। मोर और लेस सेम ही रेजिस्टेंस रहेगा एक सौ बीस डॉलर के आसपास का। Let's write it down now. एक सौ बीस पचास, ट्वेंटी फिफ्टी का रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर जाता है और क्लोजिंग दे देता है। ध्यान रखिएगा closing, we are talking about closing not sustain. If market close above twenty fifty expect twenty eight and thirty dollar. बीस पचास के ऊपर की क्लोजिंग एक सौ अट्ठाईस और एक सौ तीस डॉलर तक लेके जा सकती है। सपोर्ट है सौ डॉलर, हंड्रेड डॉलर। इसके नीचे क्लोजिंग 96 टू 94 डॉलर तक लेके जा सकती है। फिलहाल वीक जोन में ही है तीनों कमोडिटीज़, तो ध्यान रखिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। बहुत ज़्यादा पसंद आया हो तो इसको अपने ट्रेडिंग ग्रुप में, ट्रेडिंग चैनल में इसका लिंक शेयर कर दीजिएगा। कॉमेक्स और forex के पेड सिग्नल्स के लिए व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने। mcx के और निफ्टी के कॉल्स के लिए रिगी डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मेरा चैनल है उस पर। चलिए अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।